राधे राधे मित्रों 26 दिसंबर 2019 को यानी कि पौष माह की अमावस्या के दिन मूल नक्षत्र में और वृद्धि योग में लग रहा है सूर्य ग्रहण। मित्रों, धनु राशि में सूर्य ग्रहण से ग्रसित होंगे और साथ ही साथ धनु राशि में षष्ठ ग्रही योग भी बन रहा है, जो कि अपने आप में बहुत ही दुर्लभ माना जाता है। धनु राशि में सूर्य के साथ चंद्रमा, बुध, गुरु, केतु और शनि ग्रसित होंगे। विशेष बात यह है कि राशि स्वामी बृहस्पति और नक्षत्र स्वामी केतु स्वयं सूर्य के साथ ग्रसित हो रहे हैं। इस ग्रहण में कुछ अद्भुत लाभ तो मिलेगा, जैसे उन जातकों को करना होगा उपाय जो मूल में जन्म लिए हों या अमावस्या को जन्म लिए हों या जिनका बृहस्पति केतु के साथ योग बनाकर किसी भी भाव में बैठा हो या जिनकी कुंडली में शनि केतु या शनि सूर्य का योग हो, क्योंकि ये समस्त योग अच्छे नहीं माने जाते। इसके लिए ग्रहण के समय में आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना, गुरु मंत्र का जाप करना, गायत्री मंत्र का जाप करना और ग्रहण समाप्त होने के बाद गेहूं, घी, लाल मिर्च, गुड़, तांबे का पात्र, कुशा का आसन, रुद्राक्ष की माला आदि का दान देना बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, ये जो सूर्य ग्रहण लग रहा है, इस सूर्य ग्रहण से समय से जुड़ी हुई जो जानकारी है वो कुछ इस प्रकार है। ग्रहण का आरंभ होगा सुबह के आठ बजे से 26 दिसंबर को। ग्रहण का स्पर्श का समय होगा सुबह के नौ बजकर के छह मिनट का। ग्रहण का परम ग्रास समय होगा दस बजकर के अड़तालीस मिनट का और ग्रहण की समाप्ति का समय होगा तेरह बजकर के छत्तीस मिनट का। ग्रहण का सूतक काल 25 दिसंबर 2019 को रात के 8 बजे से शुरू हो जाएगा। ये सूर्य ग्रहण उन राशि के लोगों के लिए कल्याणकारी होगा जो वृषभ, कन्या, तुला, कुंभ राशि में जन्मे हैं और मेष, मिथुन, कर्क, सिंह, वृश्चिक, धनु, मकर और मीन राशि वालों के लिए ये सामान्य होगा या फिर सतर्क रहने की उन्हें आवश्यकता होगी। तो दोस्तों, ग्रहण का समय होता है विशेष सावधानियों से भरा हुआ। क्या क्या सावधानियां आपको रखनी है तो सूतक काल शुरू होने से पहले आप सभी भोजन सामग्री पर, जल पर और दूध पर तुलसी के पत्ते जरूर डाल दें। ऐसा करने से ये सामग्री दूषित नहीं होती। लेकिन इस बात का भी जरूर ध्यान रखिए कि ग्रहण की समाप्ति के बाद तुलसी के पत्तों को वहां से हटा दें। इसके बाद जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें खास तौर पर ध्यान रखना होता है ग्रहण के समय। मित्रों, गर्भवती स्त्री को सूर्य ग्रहण में अपने घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि ग्रहण के दौरान हर तरफ नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज्यादा होती है, जिसके कारण गर्भवती मां के पेट में पल रहे शिशु पर भी असर पड़ सकता है।
ग्रहण के दौरान या सूतक काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को नुकीली चीजों का स्पर्श नहीं करना चाहिए, सुई धागा का प्रयोग नहीं करना चाहिए, काटना छीलना इस तरह के काम भी नहीं करने चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा सूतक काल शुरू होने से पहले अपने घर के मंदिर के दरवाजे आप बंद कर दीजिए, भगवान को ढक दीजिए और इस बात का ध्यान रखिएगा कि अब जब तक ग्रहण समाप्त ना हो और समाप्ति के बाद आप स्नान ना करें तब तक आप मंदिर में प्रवेश ना करें, भगवान की मूर्तियों को बिल्कुल भी स्पर्श ना करें। तो ये काम आपको सूतक शुरू होने से पहले जरूर कर देना चाहिए। इसके बाद जब ग्रहण लगता है तो ग्रहण के दौरान जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके मंत्र जाप कीजिए, अपने इष्ट के मंत्रों का जाप कीजिए, गुरु मंत्र का जाप कीजिए। तो जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके जाप या स्तोत्र का पाठ या ध्यान आप इस दौरान जरूर कीजिए, बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी लेकर आता है। दोस्तों, ग्रहण काल के समय खाना, सोना, दांतों की सफाई करना, बालों में कंघी करना, ये सभी काम अच्छे नहीं माने जाते। इन कामों को हमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा किसी भी प्रकार का शुभ कार्य भी इस समय संपन्न नहीं करना चाहिए। साथ ही अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या खासतौर पे अगर नवजात बच्चे हैं तो एक बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि उन्हें सूतक के समय या ग्रहण के समय बिल्कुल भी अकेला ना छोड़िएगा। तो मित्रों, ग्रहण के दौरान जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके जाप कीजिए या स्तोत्र का पाठ कीजिए। जब ग्रहण समाप्त हो तो ग्रहण के समाप्त होते ही परिवार के सभी सदस्य वस्त्रों के साथ स्नान करें। स्नान करने के पश्चात आप अपने घर की सफाई कीजिए। खासतौर पर जो पीने का पानी है, पीने के पानी को जरूर बदल दीजिए। हो सके तो पूरे घर का पानी ही बदल दें, लेकिन अगर संभव नहीं है ये तो पीने के पानी को कम से कम आप जरूर बदल दीजिए। इसके पश्चात मंदिर की सफाई करके भगवान का विधिवत पूजन कर लीजिए और सूर्य ग्रहण के बाद अगर आपके आसपास कोई पीपल का पेड़ हो तो जरूर उसे पानी दीजिए, वहां पर उनकी सेवा कीजिए। ऐसा करने से माना जाता है कि सांसारिक सुख भोगों में वृद्धि होती है और जीवन साथी का सहयोग और सानिध्य मिलता है। सभी प्रकार की परेशानियां भी दूर होती हैं। तो ये कार्य आप जरूर कीजिए। और इसके अलावा अन्न, कपड़े, धन का दान बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है ज्योतिष शास्त्र के अनुसार। ऐसा करने से जीवन की सभी परेशानियां समाप्त होती हैं, ग्रह बाधाओं से मुक्ति मिलती है। तो जितना हो सके आप दान जरूर कीजिए। और इसके पश्चात आप इस बात का भी ध्यान रखिए कि आपको जो भोजन करना है वो ताजा पका हुआ होना चाहिए, यानी कि ग्रहण के बाद आप भोजन बनाइए और उसे आप ग्रहण कीजिए। तो दोस्तों, ये कुछ चीजें हैं जिनका ख्याल आपको ग्रहण से पहले, ग्रहण के दौरान और ग्रहण के बाद रखना चाहिए। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।